और बड़े बड़े तानाशाही शक्तियों को बिहार ने उखाड़ फेंका है। हमारा ये इतिहास है बिहार का। और हमारे बीच एक नेता ऐसा खड़ा हो गया है बिहार की ज़मीन से कि वो अब तानाशाही शक्तियों को चुनौती दे रहा है और दिल्ली की सत्ता जो है चरमरा गई है। ये लोग बेचैन हो गए हैं। अमेरिका कब से हमारा दोस्त हो जाएगा? कभी हो ही नहीं सकता है वो, लेकिन ये उसका तलवा सहलाते रहते हैं।
चीन का दोस्त पाकिस्तान है।
है ही चीन जो ज़मीन कब्जा के उसके बारे में कहा नहीं बोलते, डर से मुंह नहीं खुलता है। कहेंगे छप्पन इंच का सीना, यही सीना छप्पन कहेंगे छप्पन इंच का सीना, यही सीना छप्पन।
nitish kumar अपने अडिग फैसलों के लिए जाने जाते हैं और nitish kumar जो चाहते हैं वो करके भी दिखाते हैं। 2024 के दंगल में मोदी के खिलाफ सभी दलों को nitish kumar ने एक मंच पर साझा किया और 2024 से narendra modi से फरियाने के लिए इंडिया का गठन किया गया और सीधे तौर पे इंडिया के तमाम नेताओं का ये दावा है कि आने वाले दिनों में 2024 में narendra modi का सुपड़ा साफ कर दिया जाएगा और बिहार की धरती से आवाहन भी कर दिया गया। हमारे साथ बात करने के लिए JDU एमएलसी gulam gaus साहब हैं। narendra modi को पटकनी देने के लिए nitish kumar ने जो तमाम प्लानिंग रची, तमाम दलों को एक मंच पे लाया, तीन बैठकें हुई, मुंबई की भी बैठक खत्म हो गई और लगातार ये दावा किया जा रहा है कि अगर nitish kumar के चेहरे पे अगर दाव खेला जाए तो सफलता मिल जाएगी। आपको क्या लगता है? अब तो आवाज़ चारों तरफ से उठ रही है।
बिहार का इतिहास है, जब यहाँ से कोई भी परिवर्तन की आंधी चलती है तो पूरे देश को प्रभावित करती है और बड़े बड़े तानाशाही शक्तियों को बिहार ने उखाड़ फेंका है। हमारा ये इतिहास है बिहार का। और हमारे बीच एक नेता ऐसा खड़ा हो गया है बिहार की ज़मीन से कि वो अब तानाशाही शक्तियों को चुनौती दे रहा है और दिल्ली की सत्ता जो है चरमरा गई है। ये लोग बेचैन हो गए हैं। आप देख लीजिए, जब बिहार में पहली बैठक हुई उससे घबराहट हुई, दूसरी बैठक कर्नाटका में हुई तो उसी दिन एनडीए वालों ने भी बैठक रख दिया। अब तीसरी बैठक बॉम्बे में हुई तो विशेष सत्र का आयोजन कर दिया गया पाँच दिन का दिल्ली में जो है। ये इनके घबराहट का प्रतीक है और निश्चित रूप से हम लोगों ने बीड़ा उठाया है। नीतीश जी में क्षमता है, प्रधानमंत्री बनने की क्षमता तो है ही, उनमें मटेरियल है ही। और अभी वर्तमान परिस्थिति में मैं देखता हूँ चारों तरफ नज़र घुमा के तो सबसे ये योग्य उम्मीदवार साबित होंगे।
तो आप लोग चाहते हैं ना कि nitish kumar का चेहरा प्रोजेक्ट कर दिया जाए, सब कोई तो माने हुए है ही हैं पीछे से।
सब, सब, सभी लोग चाह रहा है, सब लोग चाहता है।
ये विकास के प्रवर्तक हैं। ये कहा जा सकता है कि बिहार के परिप्रेक्ष्य में कह रहा हूँ कि अपने समय के ये शाहजहाँ हैं
कौन?
nitish kumar.
अपने समय के।
हाँ, शाहजहाँ गोल्डन गोल्डन पीरियड कहा जाता था मुगल काल का, जो शाहजहाँ का जो पीरियड था उसे विकास करने का, भवन बनाने का, ये सब बहुत सारी चीज़ का शौक था।
और मोदी जी का है? मोदी जी क्या हैं तो?
अब मोदी जी जो है तो जो पूरा देश देख रहा है कि तीन तीन गो लुटेरा सब जो है कितना हज़ार करोड़ रुपया लेके विदेश भाग गया। अब पता नहीं उससे इनकी क्या मित्रता है, कोई पकड़ में आ रहा है? हम लोग अगर लोन लेंगे पाँच दस लाख रुपया तो हम लोग का घर नीलामी चढ़ जाएगा जाते, लेकिन जितना बड़का लुटेरा उनको छूट मिला इनके।
लेकिन एक चीज़ गड़बड़ा गया है, सब कुछ तो ठीक था, लेकिन राहुल गांधी और लालू जी का फिर सामने प्रेम पनप रहा है। और जिस प्रकार से आपके जो एक विधायक हैं गोपाल मंडल, वो सीधे बोल दिए हैं कि राहुल गांधी जी के तरफ जा रहे हैं। वो बोले थे कि nitish kumar को प्रोजेक्ट किया जाएगा, लालू जी से ठिया गए हैं, पागल हो गए, दिमाग खराब हो गया, गोपाल मंडल बोले।
ऐसे ही कुछ लोग अपना बोलता रहता है न्यूज़ में रहने के लिए। और आप आ नहीं नहीं आप आप लोगों की भी तो गलती है ना, जितना अनाप शनाप बात उसको मीडिया पर चलाते हैं, ऐसे बात नोटिसे नहीं लेना चाहिए था।
इस तरह का बयान दे रहे हैं लालू जी इतने बड़े तो बोले हैं तभी ना चला।
कौन हम तो जानते भी नहीं गोपाल मंडल कौन है।
आपके विधायक हैं पार्टी के।
अब छोड़िए, होंगे, बोलने दीजिए।
अच्छा, एक चीज़ और है, जिस प्रकार से लगातार चीन जो है वो कब्जा करते जा रहा है, अरुणाचल प्रदेश का जो मामला है, इसको लेकर ललन सिंह काफ़ी गुस्से में थे। कल बोले कि हम अपने पांच सदस्यीय टीम को भेजेंगे और असलियत को सामने लाएंगे।
नहीं नहीं, ये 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 देश की समस्या है। चीन जो है मैं बत्तीस हज़ार चालीस हज़ार किलोमीटर ज़मीन कब्जा करके बैठा हुआ है अब तक जो है भारत का। आपने बात बताया हिमाचल हिमा अरुणाचल प्रदेश का, हिमाचल प्रदेश के भी शायद कुछ हिस्सों में, लेकिन उस पर इनका ध्यान नहीं जा इनका ध्यान नहीं जाता है कि बात करेंगे केवल पाकिस्तान की।
अरुणाचल प्रदेश छप्पन इंच वाले क्या कर रहे हैं?
अब पाकिस्तान के बारे में बात करने का मकसद इनका ये होता है कि यहाँ का हिंदू समाज उन्मादित हो। चाइना के खिलाफ जो है ये नहीं बोलते हैं, अमेरिका का तलवा सहलाते हैं। अमेरिका हमारा कभी दोस्त नहीं रहा है, हमेशा उसने हमारे साथ धोखा किया है। जितना भी युद्ध हुआ पाकिस्तान से भारत का, तो वो हमेशा उसका झुकाव पाकिस्तान की तरफ रहा है। अमेरिका कब से हमारा दोस्त हो जाएगा? कभी हो ही नहीं सकता है वो, लेकिन ये उसका तलवा सहलाते रहते हैं।
चीन का दोस्त पाकिस्तान है।
है ही है ही पाकिस्तान हमारा दुश्मन है, चीन हमारा, चीन जो ज़मीन कब्जा किया उसके बारे में कहा नहीं बोलते, डर से मुंह नहीं खुलता है।
कहेंगे छप्पन इंच का सीना, यही सीना छप्पन इंच का।
एक आखिरी सवाल है, जो तमिलनाडु के जो सीएम हैं उनके बेटे ने सनातन धर्म को लेके बयान दे दिया है, डेंगू है ये,
हम, हमने हमने नहीं सुना है इस तरह की बात, लेकिन अगर कोई भी इस देश में किसी धर्म के बारे में माने अनाप शनाप बोलता है, गलत है, गलत है।
हाँ। डेंगू बताया है सनातन धर्म, माफ़ी मांगना चाहिए ना इनको।
अब क्या क्या कीजिएगा, ये तो बात बुरा लग रहा है। हम यूट्यूब पर देखते हैं खुलेआम मुसलमानों को गाली बका जाता है।
सब धर्म तो एक ही।
नहीं नहीं, नहीं वही तो कह रहे, सबके, सबका सम्मान होना चाहिए। अगर कोई इस तरह की बात कहता है किसी धर्म के बारे में तो वो निंदनीय है, मैं अच्छा नहीं समझता हूँ इसको।
2024 में कहानी खत्म है मोदी का।
हाँ, वो तो अब तय है, इनका जाना तय हो गया है।
कहीं राहुल गांधी को चेहरा बना दिया गया तो?
अब देखा जाएगा, ये सब समस्या है ही नहीं, वो सब पहले तो युद्ध जीत लिया जाएगा, उसके बाद तब देख।